हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा jio f220 के चार्जिंग सेक्शन के बारे में। तो इसका ये डायग्राम है, तो ये देख सकते हैं रेड कलर से हमारा चार्जिंग का इनपुट सेक्शन बी बस की सप्लाई ये इस तरीक़ा से यहाँ पे आ रही है और यहाँ से यहाँ पर फिर एक IC एक OBP, इसको हम बाईपास कर सकते हैं, यहाँ डायरेक्ट जंपर दे सकते हैं। और इसके बाद देख सकते हैं हमारा जो 5 वोल्ट होता है यहाँ से सीधा निकलने के बाद यहाँ पे कैपेसिटर है पावर IC के बगल में, और उसके बाद हमारा पावर IC के अंदर चला जाता है 5 वोल्ट यहाँ से। तो देख सकते हैं सीधा हमारा जो 5 वोल्ट है पावर IC के अंदर जा रहा है। और हमारी जो RD और थर्मल की जो लाइन होती है दोनों, इनका भी बहुत अहम रोल है। तो ये हमारा जो इस मॉडल में ज़्यादातर इन्हीं से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को मिलता है। तो ये हमारी सप्लाई दोस्तों कहाँ पे गई हुई है, तो देख सकते हैं USB data minus और डाटा प्लस की सप्लाई हमारे यहाँ से सीधा CPU के अंदर जा रही है वहाँ से निकल कर। तो इन दो सप्लाई ना लगने के कारण हमारा फ़ोन में 0% का प्रॉब्लम या चार्जिंग ना होना ऑन ऑफ पे ये प्रॉब्लम आती है। तो ये हमारे बैटरी कनेक्टर है और यहाँ पे दो सप्लाई है इसकी, एक बी वैट और एक थर्मल ID जो होती है हमारी। तो ये हमारे बी बस की जो बी वैट की सप्लाई दोस्तों, ये वह दो डायोड है, फिर एक कैपेसिटर, यहाँ पे एक टेस्ट पॉइंट और ये कुछ कंपोनेंट लगे हैं। तो इनको आप चेक कर सकते हैं कि जो हमारे इस लाइन में कंपोनेंट लगे हैं बी वैट की सप्लाई में, तो इस तरीक़ा से। और ये हमारे थर्मल के कंपोनेंट, इससे भी कई बार हमारा फ़ोन ऑन नहीं होता, रेड कंडीशन दिखाता है। अगर इन पॉइंटों पे आपको सप्लाई ना मिले तो आपको कहाँ चेक करना है। तो ये दोनों सप्लाई दोस्तों हमारे जो थर्मल होती है जो बैट ID हमारे ये, तो ये दोनों यहाँ पे आती हैं। यहाँ से हमारा आउटपुट निकल रहा है बी बैट सेक्शन जो कि 4.2 वोल्टेज होता है। तो इस तरीक़ा से ये हमारा jio f220 में चार्जिंग सेक्शन वर्क कर रहा है दोस्तों। और जो एक सप्लाई और है ये हमारी BPH power की वोल्टेज की, जो कि यहाँ पे भी आपको 4.2 3.7 तक वोल्टेज चेक करने को मिलेगा। तो इस वोल्टेज को अभी आपको चेक करना है, देख सकते हैं। तो ये हमारा 220 का जो मॉडल होता है जियो का, तो ये हमारे चार्जिंग सेक्शन का फुल डायग्राम है। तो आपको कोई अब घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा लाइन के हिसाब से जंपर कर सकते हैं।